उत्तर प्रदेश बदानसवा चुनाओं के बाद प्रदेश के 36 जन्पदों में अस्थानी निकाई चुनाओं का आगाज हो गया है और आज उसके नामांकन के अंतिन टितीरे जिसको लेकर समाजवादी पार्टी और बारती जन्ता पार्टी के प्रत्यासिरे नामांकन किया ह प्रत्यासि विसाल सिंग चल्चल ने इस चुनाओं में अपने को अभी मन्यों की भूंका में नहीं बलकि और जुन की भूंका महुना बताया इस दरहां मेडिया से बाचित करते हैं उन्होंने का कि तीन सेटों में नामांकन किया है और इसके लिए मुक्य मंत्री योगी आ चुनाओं लो रहा हूं और उमीद करता हूं कि सबसे अधिक मार्जिन से चुनाओं जीत कर जाऊंगा इस दरहां समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी पर कमेंट करते हुए कहा दमदार तो यहां के बिधायक और सांसद है जो यहां के प्रत्यासी को चुनाओं नहीं लड लाया तो अहीं क्रिश्न की भूमका में डाक्टर विजय यादोक होगी बताया है और मैं भातियन्ता पार्टी को धन्यवाद देता हूं आदनी योगी जी को अक्तर प्रदेश के हम लोग के अध्याज आदनी सोतन देव जी को कि उन्होंने मुझे भातियन्ता पार्टी से प प्रदेश से मैं चुनाओ जीत के जाऊंगा विधान परसद का अब प्रत्यासी दिया गया तो यहां के सातों विधायक और सांसद हैं कि लोकल किसी को नहीं लड़ा पाए अब लाएं धून के तो देखा जाएगा कितनी दमदारी दिखा रहा है आप यह देखिए पहली जीत हमारी देखिए कि यह साथ विधाय के एक सांसद हैं और इनको गाजीपुर का कोई प्रत्यासी नहीं मिला तो यही आप समझ लिए कितना अच्छे से चुनाओ लड़ेंगे अब लेके आएं और लड़ेंगे क्या करेंगे तो समय वक्त बताए अब मन्यू के रोल में रहा ही नहीं मैं अर्जुन के रोल में रहा हूँ और क्रिश्न बगवान का साथ चा तासिरवाद है योगी आदितनाच जी की लोगपरी सरकार में सबसे ज्यादा वोटो से मैं गाजीपुर से जीत के गाजीपुर के जो विकास की एक घारा है उसको फिर से बहाने का काम करूंगा तेके हमारे पुझ्य महराजी है और उनका हमेशा इसने प्यार रहा है भातियंता पार्टी के सभी कारिकरता हूं का इसने प्यार रहा है तो मैं जो अभी कुछ लोग दिल बिला रहे हैं बारह तारीक को देखेगा वो फिर से बिल इस बार उत्तर प्रदेशन सबसे ज्यादा ओर से जीतेंगे वहीं दूसरी तब बिदान सभा चुनाव में सातों बिदान सभा पर जीत से लब्रेज समाजवादी पार्टी ने अस्थानी निकाय चुनाव में भदोही जनपत के रहने वाले पंडिक भोला ना सुकला को आया है आज सभा प्रत्यासी ने अपना नामांकर करने के पाचाच मीडिया से मुखादिफ होते होते दो सेट में नामांकर किया है इस दौरां चुनावी रणीती पाद्चित करते विख कहा कि अभी अवी मैं सात इधास समा सीटों पर पर्टम फार आया है और हमारा कोसिस रहेगा कि भाजपा मुक्त गाजीपुर हो जाएं इसके अलाबा उन्होंने और क्या कहा आईए सुनके हैं हमने दो सेट में नमंकन दाखिल किया है और रणनीती तो हमारी पार्टी बनाती है हमारा इतना बड़ा संगठन है अभी अमनों रणनीत से ही तो गाजीपुर को सातो विधान सभा पर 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 परशम फाराएं हैं और हमारी कोशित रहेगी कि भाजपा मुक्त गाजीपुर हो मुझे जाने कहले सब Stream से कोई नेशन है और हम तो बगल के जी ले गए हैं पुरा भारत में को कहीं भी चुना مोजनाद से हैं ने किया जादी है कास्मीर में भी अब हम लोग चुनाव लड़ सकते हैं यह तो गाजीपुर है तो इसे में क्या माना आजे आपके सातों जो बिधायक हैं जी चक्रभियों की रतना करेंगे और आप अभी मन्यू नहीं हमारे सातों बिधायक और हमारे साथी शुने हुए प् प्दूल कि लोगव नहीं हweh फड़िया हैं तो है यहुए